आज हम लोग बनाते हैं बहुत ही ज़बरदस्त बनने वाली चिकन की थाली। ये कोंकणी थाली आप लोग इसको कह सकते हो, फिर मालवनी थाली कह सकते हो। इसमें हम लोग चिकन मालवनी बनाएंगे और साथ ही साथ kombdi vade बनाएंगे, जो कि मेरे बहुत ज़्यादा फेवरेट है। तो चलिए फटाफट रेसिपी को शुरू करते हैं और आज मैं आपको इंस्टेंट kombdi vade बताऊंगा जो बनाना बहुत ईजी है। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने आधा किलो चिकन लिया हुआ है। इसमें नींबू का रस एक टीस्पून डाल दिया, एक बड़ा चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया, लाल मिर्ची, हल्दी और नमक, और ये सभी चीज़ों का भी हमने चिकन पे अच्छे से मालिश करना है और चिकन को मैरिनेशन के लिए छोड़ दिया आधा एक घंटा बाहर, और ज़्यादा देर रख रहे हो तो फिर फ्रिज में रखिएगा, ठीक है। तो ये अभी हम लोग चिकन को मैरिनेट करेंगे और अभी हम लोग बनाएंगे kombdi vade। तो उसके लिए एक मसाला बनाएंगे। तो एक टीस्पून हमने सौंफ ली हुई है, एक टीस्पून मेथी दाना लिया है, दो टेबलस्पून भर के हमने उड़द दाल ली हुई है, एक टेबलस्पून हमने धनिया लिया है और एक टेबलस्पून हमने ज़ीरा लिया हुआ है। इन सबको हम लोग हल्का सा भून के और उसके बाद पीस लेंगे मिक्सी जार में डाल के। अभी यहाँ पे हमने लिया है दो कप चावल का आटा, हाफ कप मैंने ज्वार का आटा लिया है जिससे ज्वार की रोटी बनती है, और हाफ कप ही मैंने यहाँ पे गेहूं का आटा लिया हुआ है, ठीक है। ज्वार का आटा नहीं है तो गेहूं का आटा थ्री फोर्थ कप डाल दीजिएगा। और जो मसाला हमने बनाया था उसको मैंने पीस के छान के इसमें डाल दिया है, सारा का सारा मसाला, इतनी क्वांटिटी इसमें बराबर होती है। नमक डाल दिया स्वाद के हिसाब से और हाफ टी स्पून हमने इसमें हल्दी का पाउडर डाला। हल्दी का पाउडर डालना ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो डालिएगा, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो। और बस अभी हमने सभी चीज़ों को पहले सूखा ही अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद रूम टेम्परेचर का ही पानी है या नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी डालते हुए हमने इसका एक सॉफ्ट सा आटा गूंदना है। अब ट्रेडिशनली जो kombdi vade बनते हैं तो उसमें चावल, गेहूं, ज्वार, उड़द के दाल और जो मैंने आपको मसाले दिखाए वो सारे पहले भून के फिर उसको चक्की में पिसवा के लाते हैं। तो इतना तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही आपके जो kombdi vade बहुत बहुत परफेक्ट बनेंगे। और आटा सही है नहीं कैसे चेक करना है, बस एक गोला बना ले और उसको आप लोग थोड़ा सा इस प्रकार से हाथों के बीच में चपटा कर ले, इस पर कोई भी क्रैक ज़्यादा ना आए तो बस समझ लीजिएगा कि तैयार है। अब kombdi vade का एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप हमको करना है, तो उसके लिए कोयला मैंने गर्म कर लिया था, उसके ऊपर तेल या घी या बटर जो भी आप लोग फैट डालना चाहे डाल दे और इसको ढक के आप लोग एक दो मिनट के लिए धुआं दे दें। इससे बहुत अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है kombdi vade में और ये इंपॉर्टेंट भी है, इससे टेस्ट में भी अच्छा फ़र्क आता है। तो बस अभी आटा तैयार है, इसको आप लोग तुरंत ही तुरंत इसके kombdi vade बना सकते हो, या तो फिर मुरने के लिए यानी मैरिनेशन के लिए इसको भी आप लोग आधा एक घंटा रख सकते हो। तो जब तक वो आटा हमारा अच्छे से सेट हो रहा है तब तक हम लोग malvani chicken के लिए मसाला बना लेते हैं। तो प्रेफरेबली लोहे की कढ़ाई में या पैन में आप लोग थोड़ा सा तेल डाल के एक छोटा सा इसका प्याज मैंने अच्छे से ब्राउन कर लिया और ताज़ा नारियल ही इसमें डलता है। आधा नारियल पूरा मैंने लिया था, उसको मैंने घिस के लिया हुआ है और ये डाल के अभी हम लोग इसको अच्छे से भूनेंगे। हाई फ्लेम पे भूनिएगा और ताज़ा नारियल है, गीला होता है तो इसको भुनने में काफ़ी टाइम लगेगा। तो हाई फ्लेम पे आप लोग इसको अच्छे से ब्राउन करते हुए बीच बीच में चलाते हुए भुनिएगा ताकि नारियल जले भी ना। इसके बाद एक हरी मिर्ची, आठ दस लहसुन की कली और एक छोटा अदरक का टुकड़ा डाल के हमने इसको अगेन भूनना है और साथ ही साथ हमने इसमें हरा धनिया भी डालना है और बस फिर एक दो मिनट के लिए भून ले और उसके बाद गैस को बंद करके हमने इस मसाले को अच्छे से पीसना है।
तो अब ये मसाला पीसने के लिए पहले बिना कोई पानी ऐड करे इसको सूखा ही पीस ले, उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल करके आप लोग इसको जितना फाइन आप लोग पीस सकते हो उतना फाइन पीस लीजिएगा। और इसमें सूखा नारियल नहीं यूज़ होता है, फ्रेश कोकोनट ही यूज़ होता है malvani chicken में। अब यहाँ पे मैंने तेल लिया हुआ है, चार से पाँच चम्मच मैंने तेल लिया है। अगेन एक मीडियम साइज़ का प्याज मैंने बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करके इस्तेमाल किया है। तो malvani chicken में दो तरीके से प्याज इस्तेमाल होता है, ठीक है ना। एक तो हमने पेस्ट बनाने के लिए यानी कि वाटन बनाने के लिए यूज़ किया और उसके बाद एक हम लोग यहाँ पे तड़के में यूज़ कर रहे हैं। खड़े मसाले डाल दिए मैंने, इलायची, लौंग, काली मिर्ची और तेज़पत्ता। और उसके बाद प्याज जब ब्राउन हो गया तो इसके बाद हमने इसमें डाल दिया है धनिया पाउडर और लाल मिर्ची का पाउडर। लाल मिर्ची के पाउडर की जगह आप लोग मालवनी मसाला भी इस्तेमाल कर सकते हो आपको चाहिए तो। और थोड़ा सा गरम मसाला भी मैंने इसमें डाल दिया है। और उसके बाद मसाले भुनने के बाद हमने इसमें जो मैरिनेट किया हुआ चिकन था ना वो डाल दिया है। चिकन को हमने तीन चार मिनट के लिए भुनना है ऐसे ही तेल में, इससे चिकन का फ्लेवर अच्छा आता है ऑयल में। उसके बाद जो वाटन मैंने आपको बताया था यानी कि मसाला जो हमने पीस के रखा हुआ था वो डाल देना है और कम से कम पानी ऐड करके मसाला पीसिएगा आप लोग। तो ये देखिए अभी हम लोग इस वाटन के साथ हमारे चिकन को अच्छे से मिक्स करेंगे और अभी भूनेंगे इसको। पहले डायरेक्टली पानी मत ऐड कीजिएगा, पहले ऐसे ही आप लोग इसको भून लीजिएगा। और ये देखिए अभी ये सूखा सूखा सा हो चुका, तो आप लोग इसकी कंसिस्टेंसी चाहे तो ऐसे ड्राई भी रख सकते हो, लेकिन malvani chicken जो है वो ना बहुत ज़्यादा पतला होता है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होता है, हल्का सा ये थिक कंसिस्टेंसी इसकी रहती है। लेकिन मर्ज़ी आपकी है, चाहे तो बहुत ज़्यादा पतला रस्सा बना लीजिएगा या तो फिर एकदम ड्राई भी रख सकते हो। मैंने बिल्कुल जैसा होता है वैसा रखा है, इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी है। अभी हम लोग चिकन को पका लेंगे, आधा घंटा लो फ्लेम के ऊपर चिकन को पका लीजिएगा तो आपका malvani chicken बन के तैयार हो जाएगा। और जब ये पक जाएगा तो मैं आपको इसका कलर वगैरह दिखाऊंगा, बहुत बढ़िया सा कलर आता है। तो ये देखिए आधा घंटा मैंने चिकन को पका लिया। अब बस गार्निश करेंगे हम लोग ऊपर से बारीक कटे हुए हरे धनिए के साथ। और इसकी कंसिस्टेंसी देखिएगा बिल्कुल परफेक्ट है और इसका कलर भी कितना बढ़िया और टेक्सचर भी एकदम बढ़िया ए वन आया है। तो आप लोग इसको ट्राई करना, सॉफ्ट राइस के साथ भी ये बहुत अच्छा लगता है। अब यहाँ पे तब तक हमारा चिकन बन रहा था ना, तब तक यहाँ पे अभी हम लोग हमारे वड़े बनाना शुरू करते हैं। आटे को अच्छे से रेस्ट दे दिया है हमने, तो बस अभी हमने इसके वड़े बनाने हैं। तो छोटे छोटे से, मतलब जितने बड़े छोटे आपको वड़े चाहिए उसे सबसे, जैसे हम लोग एक पूरी के लिए आटे की लोई लेते हैं बिल्कुल उतनी मैंने ली है। और अब इसको बनाया जाता है केले के पत्ते पे, आपके पास हो तो उसको तेल लगा के यूज़ कीजिएगा, नहीं है तो मैंने बटर पेपर इस प्रकार से छोटे छोटे काट लिए हैं। हाथों के ऊपर तेल लगाते हुए प्रेफरेबली आपने इसको फैला देना है और बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, बहुत ईजीली फैल जाता है। हाथों के ऊपर बस आपने थोड़ा थोड़ा सा तेल लगाते जाना है, चाहे तो पानी भी लगा सकते हो, लेकिन पानी अगर इस पर ज़्यादा रहेगा तो वो तेल में बहुत ज़्यादा पानी मतलब छींटे मारेगा तो आपको चटका वगैरह भी लग सकता है। बीच में इस प्रकार से एक छेद कर लीजिएगा, ये दिखने में बहुत अच्छा दिखता है छेद करने से। मैंने पहले आपके साथ जो kombdi vade शेयर किए थे उसमें मैंने छेद नहीं किया था, तो मर्ज़ी आपकी है, पूरा गोल पूरी की तरह रखना है तो वैसे रखिएगा या फिर ऐसे भी रखिएगा। और एक एक कोंबडी वड़ा हम लोग फ्राई करेंगे। तेल अच्छे से गर्म कर लिया है हमने हाई फ्लेम पे और हाई फ्लेम के ऊपर ही हमने kombdi vade फ्राई करने हैं। अगर तेल कभी ज़्यादा गर्म हो गया तो फ्लेम को एडजस्ट करते हुए आपने इसको फ्राई करना है। और ज़्यादा अल्टी पल्टी मत कीजिएगा, एक साइड से एक दो बार ही बस अल्टी पल्टी करते हुए आपने इसको पका लीजिएगा। और देखिए कितना बढ़िया हमारा कोंबडी वड़ा फूला है। और मेरे पास टाइम होता तो मैं आपको हर वड़ा दिखाता, ये बहुत ईजीली फूल जाता है। और ये होता वेजिटेरियन ही, आपने देखा हमने इसमें सारी वेजिटेरियन चीज़ें इस्तेमाल की, लेकिन इसको चिकन के सालन के साथ खाया जाता है, इसलिए इसको kombdi vade कहते हैं महाराष्ट्र में। लेकिन ये ऐसे भी आप लोग चाय के साथ, जैसे तीखी वाली पूरी हम लोग बनाते हैं ना, उसका ही एक वेरिएंट है। तो ये ऐसे भी मतलब नॉर्मल सूखा भी खाने के लिए बहुत अच्छा लगता है, चाय वगैरह के साथ नाश्ते के टाइम पे भी आप लोग इसको खा सकते हो। तो बस बिल्कुल बन के तैयार है हमारी चिकन थाली, कोंकणी मालवनी स्टाइल kombdi vade thali. तो आप लोग इसको ट्राई कीजिएगा, आपको पसंद आएगी। कैसी लगी आज की रेसिपी कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइएगा, और कौन सी कौन सी रेसिपीज़ देखना चाहते हो ये भी बताइएगा। फिर मिलेंगे हम लोग ऐसी ज़बरदस्त मज़ेदार और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।